हेलो एवरीवन, आज हम लोग को देखना है Assignment ten का पार्ट टू, जिसमें हम लोग सेल्स ऑर्डर प्रोसेसिंग करेंगे। इससे पहले हम लोगों ने परचेज ऑर्डर प्रोसेसिंग कर लिया था। अब सेल्स ऑर्डर प्रोसेसिंग जब हम लोगों ने नोट्स में पढ़ा हुआ था, okay, so Tally E R P nine में जो शॉर्टकट कीज थी ये मैंने साइड में लिखा हुआ है, जस्ट लाइक सेल्स ऑर्डर की पहले की होती थी Alt plus F five, but अब वो चेंज होके कंट्रोल एफ एट हो गया। और कंट्रोल एफ एट पहले होता था क्रेडिट नोट का, तो वो अब हो गया है किसमें, एल्ट एफ सिक्स हो गया। तो इस तरह से कुछ कीज़ के चेंजेस हुए हैं। बाकी सेल्स ऑर्डर प्रोसेसिंग प्रोसेसिंग तो सेम है। सेल्स ऑर्डर then हम लोग डिलीवरी करेंगे, then हम लोग रिजेक्शन इन अगर होता है तो एंट्री रिकॉर्ड करेंगे रिजेक्शन इन में, then sales की एंट्री एफ एट में, क्रेडिट नोट that means अगर कोई रिटर्न अगर हो रहा है तो, और रिसिप्ट जब पेमेंट आएगा तो हम लोग रिसिप्ट में एंट्री करेंगे। तो ये जो है हम लोगों ने चार्ट ऑलरेडी पहले ही समझ लिया है। तो सीधे हम लोग आते हैं असाइनमेंट पे, और सबसे पहले तो कह रहा है कंपनी क्रिएट करने के लिए, तो मैंने ऑलरेडी कंपनी क्रिएट कर दी है। तो चलिए पहले कंपनी पे आ जाते हैं। कंपनी क्रिएट करने के बाद आपको पता है जीएसटी आपको अभी डिसेबल करके रखना है। अब ये देखिए हमारी कंपनी क्रिएट हो गई है। अब कंपनी क्रिएट अगर हो गई तो अब क्या करना है, सबसे पहले तो हमें लेज़र क्रिएट करना है। तो क्रिएट में क्रिएट में ना जाइए सिंगल, आप जाइए चार्ट ऑफ अकाउंट में और यहाँ लेज़र में अल्ट एच और यहाँ पे मल्टी अल्टरेशन में चले जाए कीजिए। कैश का पहले बैलेंस भर दीजिए। कैश का बैलेंस है twelve thousand. Profit and loss का जो बैलेंस है वो देख लीजिए थर्टी टू थाउजेंड। Then आपका देखिए यहाँ पे दे रखा है कैपिटल, कैपिटल का अंडर क्या होता है कैपिटल अकाउंट, कितना बैलेंस है three lakh fifty four thousand five hundred. Next loan from Indian bank, secured loan है। नेक्स्ट क्या है general reserve, opening balance two forty three six six zero. Now next अगला है फर्नीचर। फर्नीचर किस में आएगा, फिक्स्ड एसेट्स में थ्री ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड। अगला क्या है H D F C bank, bank account में आएगा नाइन्टी वन थाउजेंड। अब देखिए कैश का बनेगा, स्टॉक नहीं बना सकते क्योंकि स्टॉक ओपनिंग स्टॉक बनेगा, अंडर स्टॉक इन हैंड नहीं आता है यहाँ पे। आपको मैं दिखा दूँ अल्टरेशन में आप स्टॉक इन हैंड का सब या ग्रुप आएगा ही नहीं। जैसे यहाँ पे छोड़िए, हटाइए, एक्सेप्ट करिए और जाके चाहे तो सिंगल क्रिएट कर लीजिए। यहीं ऊपर क्रिएट लिख नहीं, ये तो ग्रुप क्रिएशन में आ जाएंगे हम लोग। सिंगल क्रिएट कर लेते हैं हम लोग, लेजर ओपनिंग स्टॉक।
ओपनिंग स्टॉक का अंडर क्या होगा, स्टॉक इन हैंड, ठीक है। अब स्टॉक इन हैंड का बैलेंस है three twenty three one six zero हो गया। अब अगर बैलेंस शीट अगर आप जाके देख रहे होगे तो three two three one six zero इसी का डिफरेंस आएगा। क्यों डिफरेंस आ रहा है सबको पता है, क्योंकि हम अकाउंट विद इन्वेंट्री कर रहे हैं। हमने भले ओपनिंग स्टॉक का लेजर बनाया, बट चूंकि अकाउंट के साथ साथ इन्वेंट्री भी मेंटेन होना ज़रूरी है, सो इसीलिए बैलेंस नहीं आ रहा है। लेकिन अगर आप इक्वल करके देखना चाहते हैं कि मान लीजिए हमें इन्वेंट्री नहीं मेंटेन करना है, तो इसे नो करिए, कंट्रोल ए करिए। अब देखिए यहाँ पे स्टॉक ऊपर आ गया, अब कोई डिफरेंस नहीं है। लेकिन चूंकि हमें अकाउंट के साथ साथ इन्वेंट्री भी मेंटेन करना है, तो इसलिए हम लोग क्या करते हैं, एफ इलेवन में जाते हैं और यहाँ पे इन्वेंट्री वैल्यूज़ को क्या कर दीजिए, येस कर लीजिए। हमें स्टॉक बनाना पड़ेगा। पिछले साल से स्टॉक उठ के आ रही है, कितने की स्टॉक उठ के आ रही है, three lakh twenty three thousand one hundred sixty. इस बार ओपनिंग स्टॉक आ रहा है, तो इस बार ओपनिंग स्टॉक आपको फिल करना है। तो नीचे दे, दे रखा है, ये स्टॉक की डिटेल है ना, जो three lakh twenty three thousand one hundred sixty का स्टॉक यहाँ डिटेल दे रखा है। The opening stock item details are as follow, यानी अब आपको ओपनिंग चढ़ाना है। ओपनिंग चढ़ाने के लिए आपको गोडाउन भी होना चाहिए, स्ट्रैंड रोड, प्लस आपको कैटेगरी भी डिफाइन करना है। तो चलिए हम लोग क्या करते हैं, पहले तो गोडाउन बना लेते हैं क्रिएट में जाके, या सपोज करिए हम लोग आइटम सीधे क्रिएट करते हैं, मल्टीपल आइटम क्रिएशन। क्रिएट में जाते हैं, सीधे हम लोग स्टॉक आइटम में जाते हैं, सॉरी मल्टीपल आइटम तो यहाँ से चार्ट ऑफ अकाउंट में जाके then stock item, okay, यहाँ पे अल्ट एच और मल्टी क्रिएशन में चले जाते हैं। अब यहाँ देखिए स्टॉक आइटम हम लोग पहला जो बनाएंगे ना, ये है कोड, इसी से बनाना है। अब यहाँ पे देखिए अंडर पूछ रहा है, अब यहाँ पे अंडर क्या होगा, ग्रुप। तो ग्रुप क्या है यहाँ पे सबको पता है, एल ई डी टी वी, ठीक है, तो एल ई डी टी वी के नाम से हम लोग बनाएंगे, ठीक है। अब इसके बाद कैटेगरी पूछना चाहिए, तो कैटेगरी नहीं पूछ रहा है, यहीं पे एफ ट्वेल्व दबा सकते हैं आप, और यहीं पे सॉरी एफ ट्वेल्व कह रहा हूँ, एफ इलेवन दब गया मुझसे, एफ ट्वेल्व दबाएंगे और यहाँ स्टॉक कैटेगरी इनेबल कर लीजिए, ठीक है। तो अब क्या होगा, स्टॉक कैटेगरी पहले पूछने लगा है ना, तो स्टॉक कैटेगरी नहीं बनाया तो बनाए बनाना पड़ेगा। स्टॉक कैटेगरी किस नाम से बनाएंगे, सैमसंग ट्वेंटी टू इंचेस बना लेता हूँ मैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या पूछ रहा है, यूनिट्स पूछ रहा है, तो यूनिट्स में क्या होगा। अब यूनिट से ही पहले आपको पता है कि आप गोडाउन भी हमें दिखना चाहिए ना, तो गोडाउन तो हमने बनाया नहीं, या पहले यूनिट बना ही लिया जाए, क्रिएट कर लेते हैं यूनिट्स पी सी एस, ओके, अब ओपनिंग क्वांटिटी नहीं, पहले हमें क्या चाहिए, गोडाउन। तो गोडाउन हम लोग कैसे करेंगे, अब यहीं से हम लोग कैसे जाएंगे, हमें गोडाउन भी क्रिएट करना है। गो टू फीचर, जी हाँ, अब हम लोग गो टू फीचर में जाए, अल्ट जी, और यहाँ से हम लोग क्रिएट करेंगे मास्टर्स, और यहीं से हम लोग गोडाउन में जाके क्रिएट कर लेंगे। एक गोडाउन, हमें दो गोडाउन चाहिए, स्ट्रैंड रोड और Taratala. Strand road control A, और एक चाहिए तारातला, ठीक है। तो ये हो गया दो गोडाउन। अब हम लोग यहाँ से बाहर आ जाएंगे तो देखिए उसी पोजीशन पे आ जाएंगे। ये गो टू फीचर बहुत ही अच्छी फीचर है, है ना। तो काफ़ी फ्लेक्सिबिलिटी हमको मिल जाती है इसके ज़रिए। हाँ, बैक नहीं करना पड़ता है। थ्री पीस थ्री पीस अब गोडाउन देखिए कौन सा स्ट्रैंड रोड है। तीन पीस का रेट जरा देख लीजिए आप, क्या बीस हज़ार नौ सौ, twenty thousand nine hundred. Okay, now next item. अब ये केस में जाएगा, ये भी एल ई डी टी वी में ही जाएगा, लेकिन हाँ कैटेगरी अलग है। कैटेगरी बना लेते हैं। कैटेगरी किस नाम से बनेगा, L G twenty two inches, ठीक है। अब यहाँ पीसेज ही रहेगा। ओपनिंग क्वांटिटी कितनी है, चार piece, nineteen seven nine zero. Okay, ये हो गया। नेक्स्ट क्या है, K D L, L E D T V है। कैटेगरी कैटेगरी चेंज है, कैटेगरी में सोनी ट्वेंटी टू इंचेस, ठीक है। अगेन पीसेस, क्वांटिटी कितनी है, two piece, twenty thousand nine hundred. अगला जो देखिए यहाँ पे क्या है, एल ए ट्वेंटी टू। अब इस बार जो बनेगा ये एल सी डी टी वी में, तो एल सी करके बनाना पड़ेगा, L C D T V. अब यहाँ पे कैटेगरी जो देख लीजिए क्या है, कैटेगरी मैच कर रहा है ट्वेंटी टू, सैमसंग ट्वेंटी टू, इसी में सेलेक्ट कर लेंगे। आइटम पीसेस, अब यहाँ पे क्वांटिटी चार पीस पंद्रह हज़ार। इस बार तारातला में फिफ्टीन थाउजेंड रेट है। लास्ट है आपका के एल बी, तो के एल बी हम लोग क्रिएट कर लेंगे। एल सी डी, यहाँ पे क्या है, सोनी ट्वेंटी टू पीसेस हो गया। अब क्वांटिटी देख लीजिए, five piece fifteen thousand nine hundred, five piece fifteen thousand nine hundred, ठीक है, फिफ्टीन पीस। गोडाउन जो हम लोग का है वो है तारातला, फाइव पीस, रेट जो था फिफ्टीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड।
Okay, सो ये हमारा कंप्लीट ओपनिंग स्टॉक हो गया। तो ओपनिंग जब कहे चढ़ाने के लिए तभी हमें ओपनिंग चढ़ाना है। तो ओपनिंग स्टॉक हमारा आ गया। तो देखिए अब अगर हम बैलेंस शीट में अब जाएंगे तो अब देखिए जो डिफरेंस था वो खत्म हो गया। अब स्टॉक पे एंटर करेंगे तो स्टॉक की डिटेल भी आ रही है, ये हमारा स्टॉक चढ़ गया। ठीक है, अब हम लोग बात करेंगे अब सेल्स ऑर्डर की। तो सेल्स ऑर्डर रिसीव हुआ है फर्स्ट जुलाई को from the Deepak Electronics for the following goods, order number this one. और ये सारे वो आइटम है जिनका ऑर्डर हमें मिला है। तो ये सारे आइटम हम लोग के पास है भी, है ना, जब स्टॉक में रहेगा तभी तो हम सेल्स करेंगे, इसीलिए पहले से इन्होंने ओपनिंग स्टॉक चढ़वा दिया। अब हम लोग जाते हैं वाउचर में। अब सेल ऑर्डर की एंट्री, अब देखिए यहाँ पे अगर हम लोग देख लें सेल्स ऑर्डर यहाँ पे एक्टिवेट नहीं है तो इसको एक्टिवेट करना पड़ेगा। सो इनएक्टिव में जाइए और यहाँ ऑर्डर वाउचर्स में जाइए, यहाँ सेल ऑर्डर होता है, control plus F eight activate कर लीजिए। ठीक है, और यहाँ पे एफ टू करके पहला डेट डालिए फर्स्ट जुलाई, हो गया एंट्री। पार्टी नेम, कौन पार्टी है, तो दीपक इलेक्ट्रॉनिक्स। अब देखिए सेल्स ऑर्डर जब रिकॉर्ड हो रहा है तो आपको पता है ऑर्डर नंबर इंपॉर्टेंट है। पहले तो पार्टी बना लेते हैं। ठीक है, यहाँ हो जाएगा क्या, सेंड्री डेटर है ये कस्टमर हमारा, कंट्रोल ए। अब देखिए ये mode of terms of payment, other reference, terms of delivery लिखना है तो मेंटेन करिए, अदरवाइज कोई रिक्वायरमेंट है नहीं। Address Uttar Pradesh, order number, तो ऑर्डर नंबर देखिए यहाँ पे दे रखा है, मैं यहीं से ऑर्डर नंबर कॉपी कर ले रहा हूँ। सेल्स यहीं क्रिएट कर लेते हैं, सेल्स का लेजर। ठीक है, सेल्स अकाउंट हो गया। अब नेम ऑफ आइटम, अब जो देखते हैं कौन कौन से आइटम अब सेल किए गए हैं। ट्वेंटी टू एल ई ना, twenty two L E, any godown ले सकते हैं। अभी किस गोडाउन से निकालना, अभी जब निकालेंगे, जब डिलीवर करेंगे तब हम लोग गुड्स निकालेंगे, फिलहाल एनी गोडाउन ले सकते हैं। चार पीस, रेट क्या हम लोग लगाए हैं, twenty two thousand nine hundred, five hundred sorry. Okay, so पहला आइटम हो गया। सेकेंड आइटम देखते हैं, L A twenty two, L A twenty two any godown, और यहाँ पे है four piece eighteen thousand three hundred, eighteen thousand three hundred. Okay, next अगला आइटम जो देखते हैं, खुश रहिए। ओके, अगला आइटम लास्ट आइटम है के एल बी। तो के एल बी दिखाते हैं, एनी गोडाउन, फिर क्वांटिटी कितनी, five piece, nineteen thousand four hundred, हो गया, ये सारे आइटम हमने पकड़ा दिए हैं बाकायदा। ऑर्डर देख लीजिए, two lakh sixty thousand two hundred का ऑर्डर हो रहा है, बीइंग सेल्स ऑर्डर रिसीव या रिकॉर्डेड। तो आर ई सी मैंने लिखा, दोनों हो गया, रिकॉर्ड भी लिख सकते हैं, रिसीव भी कर सकते हैं। ओके, सो सेल ऑर्डर हमने रिकॉर्ड कर लिया, कहीं कोई दिक्कत है नहीं। अब करना क्या है, अब कह रहा है all the products are send, है ना, to Deepak Electronics again the above order on the next day. अगले दिन, अगले दिन मतलब एक जुलाई को अगर ऑर्डर मिला, अगला दिन क्या आता है, दो जुलाई। तो चलिए आते हैं, हम लोग एंट्री करेंगे डिलीवरी नोट। तो अगेन अदर वाउचर में, और यहाँ देखिए डिलीवरी नोट ऑलरेडी एक्टिव है, एल प्लस एफ एट, ठीक है। अब यहाँ पे एफ टू करके डेट सही कर लीजिए, दो जुलाई। अब यहाँ पे क्या करना है, दीपक इलेक्ट्रॉनिक्स डिलीवरी नोट, ये ऑर्डर नंबर है, ऑर्डर नंबर देख लीजिए, यही ऑर्डर नंबर था, एक जुलाई का था, बिल्कुल सही है। बाकी सारी डिटेल आपको पता अपने आप पिक कर लेगा, सब आ गया। अगेन जब यहाँ पे एंटर करते हैं तो मशीन गन नहीं चलाते हैं, ठीक है ना, इत्मीनान से देखते हैं। यहाँ ऑर्डर नंबर प्रॉपरली सेलेक्ट करिएगा। अब यहाँ पे चालान नंबर मांग रहा है, क्या मांग रहा है, यहाँ ऑर्डर नंबर मत सेलेक्ट कर लीजिएगा या वन नंबर मत सेलेक्ट कर लीजिएगा।
चलो।
यहाँ पे आपको पता है चालान नंबर क्या है, तो किस चालान से हमने सामान भेजा, ये चालान नंबर है, ठीक है। तो मैं तो यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ, आप लोग को लिखना पड़ेगा ये न्यू नंबर में जाके। हाँ, न्यू नंबर में जब लिखिएगा, यहाँ पे न्यू नंबर में जब लिखिएगा तो कॉपी कर लीजिएगा। कॉपी करने का शॉर्टकट अल्ट सी है ना, ई आर पी नाइन में जब यहाँ टाइप करिएगा ना आप, ये जो जगह आप देख रहे हो यहाँ पे टाइप कर लिया आपने, आपको पता है यही चालान नंबर कई बार यूज़ करना है, तो इसके चल हाँ अल्ट सी यहीं दबा दीजिएगा, यहीं पे अल्ट सी प्रेस कर दीजिएगा, तो ये नंबर कॉपी हो जाएगा, ठीक है। अब ऑर्डर नंबर तो सही है, अब गोडाउन तो बताना पड़ेगा ना किस गोडाउन से निकलेगा, तो यहाँ कहीं गोडाउन मेंशन नहीं है। क्यों नहीं मेंशन है? क्योंकि आपको अपना कॉमन सेंस यूज़ करना है। कौन सा सेंस? कॉमन सेंस, कि जिस गोडाउन में है उसी गोडाउन से निकालेंगे। Strand road, end of list. अब अगला क्वांटिटी, अब फिर देखिए यहाँ पे ये ना पकड़ाइएगा, आप क्या करिए यहाँ पे न्यू नंबर पे जाइए और कंट्रोल we, है ना, तो इससे आपका थोड़ा मेहनत बच जाएगा, तरह तला, ठीक है। न्यू नंबर, थोड़ा सा बस परचेज ऑर्डर से ये प्रोसेस थोड़ा सा डिफरेंट है कि यहाँ न्यू नंबर में जाके हमें टाइप करना पड़ रहा है, वहाँ रेफरेंस नंबर हुआ करता था, तो ये चीज़ का ध्यान रखिएगा डिलीवरी करते समय, ठीक। Being goods ordered goods deliver, समझ गए। तो हमने ऑर्डर गुड्स पहुंचा दिया, भेज दिया। अब अगला number, on second July two thousand twenty को they rejected one piece K L V, उन्होंने वापस कर दिया K L V, and company stored goods in Taratala godown. तो रिजेक्शन होके आ रहा है, ये रिजेक्शन का नोट है। अब देखो जब हमारे पास रिटर्न आ रहा है ना, तो इसको हम लोग बोलते हैं रिजेक्शन इन, मेरे पास तो आ रहा है। अब रिजेक्शन इन का देखिए शो इन एक्टिव, यहाँ देखिए रिजेक्शन इन होगा, कंट्रोल एफ सिक्स, तो कंट्रोल एफ सिक्स में आ गए हम लोग। अब यहाँ पे हमको पता है क्या बताना पड़ेगा, किससे आ रहा है, डेट देख लीजिएगा, सेकेंड जुलाई सेम डेट है। आइटम कौन सा आइटम आ रहा है, के एल वी आ रहा है। अब यहाँ देखिए चालान नंबर आ रहा है, फिर कौन से चालान से रिजेक्ट होके आया है हमारा, तो हमने जो चालान नंबर भेजा था उसी का सामान आ रहा है। तो यहाँ पे हमें न्यू नंबर बैठ के टाइप नहीं करना है, वो चालान नंबर उनका है, बट हमारा जो चालान से जो सामान आ रहा है वो ये है, इसी चालान का सामान। तो ये जो चालान नंबर है ना, इसमें गुम मत हो जाना, भूल भुलैया में मत चले जाना कि ये चालान नंबर सर ने दिए, कहीं ना कहीं यूज़ करना है, कहीं यूज़ नहीं करना, कहीं से यूज़ ही नहीं करना, बस ये आपको भ्रमित करने के लिए। तो इससे भ्रमित मत होइएगा, हमें पता है हम इस चालान नंबर से भेजे थे सामान, इसी चालान नंबर का सामान क्या हो रहा है, जो भेजे तो वही चालान नंबर का सामान वापस आ गया है। तो ये चालान नंबर सेलेक्ट करिएगा, ठीक है। क्या पांचों पीस आ गया है? नहीं, एक पीस, एक पीस बस रिजेक्ट हुआ है। Clear? Being one item rejected due to some reason, अब नहीं रीजन पता, मैंने लिख दिया सम रीजन, बॉस बताएगा तो बताया जाएगा। अब देखते हैं आगे, थर्टी फर्स्ट जुलाई को कंपनी रेज्ड एन इनवाइस। अब हम लोग उनके ऊपर इनवाइस रेज कर रहे हैं, किसके ऊपर? दीपक इलेक्ट्रॉनिक्स के ऊपर, अगेंस्ट the above challan number, उसी चालान नंबर के अगेंस्ट हम लोग उनके ऊपर इनवाइस रेज कर रहे हैं, बिल भेज रहे हैं। Received seventy percent total dues, और साथ ही साथ सत्तर परसेंट अमाउंट भी रिसीव कर रहे हैं। इनवाइस नंबर यहाँ पे दे रखा है, देखो इनवाइस नंबर हालांकि वन से स्टार्ट होना चाहिए, लेकिन लग रहा है इनका पहले से एंट्री हो रखी है तो इसलिए ट्वेल्व दे रहे हैं, तो हम लोग ट्वेल्व डालेंगे, वरना सेल इनवाइस नंबर तो अपने आप आता है। तो नंबर दिया तो यही नंबर चढ़ाना है। तो थर्टी फर्स्ट को हम लोग सेल की एंट्री करेंगे, तो एफ एट करेंगे पहले, एफ टू करके थर्टी फर्स्ट जुलाई को एंट्री करने जा रहे हैं हम लोग। दीपक इलेक्ट्रॉनिक्स के नाम पे बिल काटेंगे। चलान नंबर क्या था? यही था, जी हाँ चलान नंबर यही था। ऑर्डर नंबर अपने आप आ गया, एक तारीख को ऑर्डर हुआ था, दो तारीख को चलान और इकतीस तारीख को बिल। कितना दिन बाद हम लोग बिल बना रहे हैं, नहीं? अब देखिए सारे चार चार आइटम आ गए, एक पांच आइटम था के एल वी वाला, लेकिन वो एक पीस रिजेक्ट हो गया, इसलिए हम चार ही का बिल बना रहे हैं। ये सब सही जा रहा है, तो प्लीज़ मशीन गन मत चलाइएगा, यहाँ पे ध्यान से देखते रहिएगा, चलान नंबर सही है, ऑर्डर नंबर सही है, ट्रैकिंग नंबर मतलब चलान नंबर ही है।
ठीक है। अब सब लोग सोच रहे हैं ड्यू ऑन क्या है, ये जो स्टार्ट हुआ था ऑर्डर नंबर, ऑर्डर कब से स्टार्ट हुआ था, जुलाई, ठीक है। अब ये एंट्री करने से पहले मैं आपको ये दिखा दूँ, गो टू कमांड में अगर आप जाते हो ना, यहाँ पे रिपोर्ट्स भी देख लिया करो, ठीक है। रिपोर्ट्स आप लोग जरूर देखा करो, वहाँ पे आप लोग क्या देखना है, स्टॉक क्वेरी करनी है, या फिर सपोज करो आपको देखना है क्या, ऑर्डर डिटेल्स, है ना। तो यहाँ से हम लोग ऑर्डर डिटेल्स लग रहा है नहीं देख सकते हैं। रजिस्टर, सेल्स रजिस्टर में तो कुछ है ही नहीं क्योंकि अभी हमने कोई सेल्स किया नहीं है। एक मिनट, मैं सीधे इसे एक्सेप्ट कर रहा हूँ। न्यू रेफरेंस, बिल नंबर मांग रहा है तो बिल नंबर हम लोग के पास नया है, ये ये बिल नंबर हम उठा लेंगे, ठीक है। बीइंग गुड्स सोल्ड हो गई एंट्री, सेल्स की एंट्री हो गई। अब सेल्स की एंट्री करने के बाद अब देख लीजिए एक बार रिपोर्ट में जो रिपोर्ट दिखाना चाह रहा था यहाँ से देख लीजिए, स्टेटमेंट ऑफ इन्वेंट्री, और यहाँ पे पता है सेल्स ऑर्डर आउटस्टैंडिंग, कौन सा ऑर्डर आउटस्टैंडिंग है जिसका अभी तक, तो ये एक पीस रह गया, पांच ऑर्डर था, एक पीस बैलेंस, अभी तक एक पीस नहीं आया, ठीक है। और सेल्स बिल्स पेंडिंग, कोई बिल पेंडिंग नहीं है, सब जितना भी आया था उसका बिल बन चुका है, और अगर हमने बिल नहीं बनाया होता तो दिखाता। अब हम लोग जाएंगे क्या, पेमेंट रिसीव करने की एंट्री करने के। तो एफ सिक्स से पैसा आ रहा है, यानी रिसिप्ट में किससे आ रहा है, दीपक इलेक्ट्रॉनिक्स से, क्रेडिट करेंगे इनको, कितना आ रहा है, सेवेंटी परसेंट। तो यहीं पे अल्ट सी दबाइएगा, two lakh forty thousand eight hundred multiply by seventy percent लगाइए, एंटर करिए, अमाउंट आ गया। अगेंस्ट रेफरेंस, इसी बिल के अगेंस्ट अमाउंट आ रहा है, इतना अमाउंट आ गया वन सिक्सटी एट। अब कितना बैलेंस रह गया, सेवेंटी टू के अप्रॉक्स है। किस में आ रहा है चेक, चेक से आ रहा है, तो H D F C bank, instrument number, यहाँ चेक नंबर नहीं लिखा है, ठीक है, तो मैं अपनी तरफ से चेक नंबर लिख दे रहा हूँ, cheque number okay two one two one zero one, और किस बैंक का है, ऑफ I C I C I, समझ गए। तो ये हो गया, तो ये क्लियर है सबको, कहीं कोई दिक्कत है नहीं। तो चेक नंबर भी हमें मेंटेन करना है, तो इंस्ट्रूमेंट नंबर हो गया two one two one zero one. Bank कौन सा बैंक है, आई सी आई सी आई बैंक, बस हो गया, ब्रांच व्रांच नहीं मेंशन करना है। रिसीव किससे मिला है, दीपक इलेक्ट्रॉनिक्स से, ठीक है। बीइंग पेमेंट रिसीव या रिकॉर्डेड, ये कंप्लीट हो गया हमारा। अब अगर हम लोग को देखना है क्या, नेक्स्ट सातवां क्वेश्चन। अब सातवें क्वेश्चन में है क्या, अब यहाँ पे जरा समझिएगा, यहाँ पे हम लोग को batch wise detail मेंटेन करना है। फर्स्ट अगस्त यहाँ तक हो गया, कहीं कोई दिक्कत नहीं। अब हमें batch wise detail देखना है, क्योंकि देखो इसमें याद है जैसे हम लोग परचेज ऑर्डर किए थे उसके साथ साथ हम लोगों ने अल्टरनेट यूनिट समझा था, उसी तरह यहाँ पे सेल्स ऑर्डर प्रोसेसिंग के साथ साथ इन्होंने batch wise detail भी ऐड कर दिया है। अब batch wise detail कैसे हम इसमें मेंटेन करेंगे इसको चलिए समझ लेते हैं। तो ये सातवां क्वेश्चन है, इसमें है आपका एक अगस्त को हम लोग एंट्री कर रहे हैं। हम लोग क्या कर रहे हैं, purchase some accessories from Sony Sony India, bill number this one. तो ये भी परचेज की एंट्री है और ट्वेंटी ट्वेंटी वन, ठीक है। डिटेल ऑफ the product, इस बार हम कुछ इंक बॉटल्स खरीद रहे हैं और इसका Manufacturing expiry date भी मेंटेन करना, बैच नंबर भी है, ठीक है। तो इसको समझेंगे, पहले क्रिएट कर लेते हैं। तो क्रिएट करने के लिए देखिए यहाँ पे क्रिएशन में जाएंगे, हम लोग मल्टीपल के क्रिएशन में जाना चाहते हैं, तो यहाँ पे जा करके स्टॉक आइटम और यहाँ पे sorry chart of account stock item और क्या दबाएंगे, एल्ट के साथ एच, और यहाँ मल्टी क्रिएट करेंगे। आइटम क्या क्या बनाना है ध्यान रहे, सबसे पहला एप्सन एल थ्री एट्टी, ठीक है। मैं सीधे आइटम पहले क्रिएट कर रहा हूँ। अंडर क्या डालूंगा, ये क्या है, एसेसरीज है, क्या है ये, एसेसरीज, तो एल सी करके बना लेता हूँ एसेसरीज। ओके, अब यहाँ पे देखिए यूनिट्स है, क्या यूनिट रहेगा सर, पीसेज रहेगा कि बॉटल है, पीसेज ही लिखा है, चलो पीसेज ही लिख देते हैं हम। ओके, ओपनिंग क्वांटिटी क्या है, ओपनिंग क्वांटिटी आपकी दस पीस नहीं है, यही चीज़ ध्यान रखिए, यही चीज़ आप लोग करते हो, मैं जानबूझ के यहाँ पे इस तरीके से गया हूँ। ओपनिंग क्वांटिटी नहीं है, क्यों, क्योंकि ये तो परचेज किया गया है ना, क्या किया गया है, ये परचेज की एंट्री में ये सब क्वांटिटी क्वांटिटी शो करना है, और ये आप लोग गलती करते हो। सवाल उठता है सर एक चीज़ बताइए, batch wise detail भी मेंटेन करना है, तो batch wise detail मेंटेन करने के लिए क्या करना पड़ेगा, हमें एफ इलेवन दबाना पड़ेगा। और यहाँ पे देखिए फीचर्स में यहाँ पे दे रखा है इनेबल बैचेस। सर बैचेस क्यों यस कराते हैं, जब हमें प्रोडक्ट की expiry date और मैन्युफैक्चरिंग डेट मेंटेन करना है। अब इसको कंट्रोल ए हो गया। अब जब यहाँ पे एंटर करेंगे तो यहाँ पे सिंगल क्रिएशन में ही चले जाते हैं, यहाँ पे नहीं मज़ा आएगा। क्रिएट में जाते हैं, स्टॉक आइटम में जाते हैं। अब देखिए, अब जब हम यहाँ पे बना रहे हैं पहला आइटम, Epson L three eighty. Under group accessories, category नहीं पकड़ाना है, यूनिट्स में पीसेस। अब नीचे देखिए नया चीज़ पूछ रहा है, मेंटेन बैचेस, जो पहले नहीं पूछता था। ये क्यों पूछा? क्योंकि हमने एफ इलेवन से क्या किया, फीचर्स को इनेबल किया। अब पूछता है क्या बैचेस इनेबल किया? जी हाँ। ट्रैक Manufacturing डेट मेंटेन करना, बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट होते हैं जिनका Manufacturing expiry date maintain होता है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे एक्सपायरी के लिए अलग ऑप्शन है, क्योंकि बहुत से ऐसे प्रोडक्ट होते हैं जिनमें एक्सपायरी नहीं होती है, सिर्फ Manufacturing डेट लेकिन मेंशन होता है। जैसे फॉर एग्जांपल आप जो नॉन पेरिसेबल गुड्स होते हैं, जो खराब होने वाली चीज़ें नहीं है, जैसे लाइक आपकी घड़ी है, ठीक है ना, आपका ग्लास है, आपका फ़ोन है, है ना, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, चेयर, फर्नीचर, ये सब एक्सपायरी थोड़ी ना होते हैं। बात समझे कि नहीं समझे? तो उस केस में क्या होता है, Manufacturing डेट तो मेंशन होना चाहिए ना कि किस दिन बना, भले expiry date मेंशन नहीं करना। लेकिन जो हाँ दवाई हो गई, खाने की चीज़ हो गई, क्रीम हो गया, ये सब चीज़ें क्या होती हैं, इन सब चीज़ों के ऊपर क्या एक्सपायरी डेट्स होते हैं। इवन वेजिटेबल, इवन मिल्क, है ना, उसमें से Manufacturing डेट नहीं, इवन दो साथ ही साथ expiry date भी मेंटेन करना पड़ता है। तो यस, ठीक है ना, ये तीनों चीज़ें यस करिए। इसी तरीके से सारे आइटम बनाने, और किसी का ओपनिंग मत चढ़ा दीजिएगा, क्योंकि पिछले साल से कोई स्टॉक नहीं आया, ये सब तो अभी हम लोग खरीदने वाले हैं, परचेज करने वाले हैं। तो यही करना है, एसेसरीज, ठीक है, control A, then last item accessories, control A. तो सारे आइटम बन गए, कहीं कोई दिक्कत किसी को? अब चलिए जब परचेज के एंट्री करेंगे एफ नाइन, परचेज में तो सबसे पहले पूछ रहा है रेफरेंस नंबर यानी बिल नंबर मांग रहा है, तो पहले बिल नंबर हम लोग पकड़ा देते हैं। ये है हमारा बिल नंबर। डेट क्या है? डेट सर है एक अगस्त को खरीद रहे हैं, तो एफ टू करके एक अगस्त कर लेते हैं, यहाँ पे भी एक अगस्त लिखना पड़ेगा। पार्टी नेम मेसर्स, सॉरी नहीं, सोनी India है। किससे खरीद रहे हैं? सोनी India. तो एल सी करके यहाँ पे सोनी India बना लीजिए, ये हमारे संडे क्रिएटर हो जाएंगे। Control A. Receipt number देखिए, रिसिप्ट नोट वोट कुछ भी मत डालिएगा, रिसिप्ट नंबर कुछ नहीं है, सिंपल परचेज है, कोई ऑर्डर प्रोसेसिंग नहीं है। तो सिंपल हम लोग परचेजिंग कर रहे हैं, परचेज का लेजर क्रिएट कर लेते हैं, कंट्रोल ए। तो परचेज हो गया। अब आइटम क्या क्या खरीदे हैं, सबसे पहले ये थ्री एट्टी। अब पूछ रहा है क्या कोई ट्रैकिंग नंबर है, कोई चालान नंबर है? हम कहते हैं नहीं है। गोडाउन, किस गोडाउन में खरीद रहे हैं? तो हम लोग तारातला में सारा स्टोर करेंगे, तारातला के लिए खरीद रहे हैं। अब यहाँ देखिए पूछ रहा है एक्टिव बैचेस न्यू नंबर, ये बैच नंबर होता क्या है इसको जरा समझिएगा।
ये बैच नंबर है क्या? बैच नंबर मैंने डाल दिया। बैच नंबर का मतलब क्या होता है? कोई भी जब प्रोडक्ट तैयार होता है, है ना, कोई भी प्रोडक्ट जब बनता है तो उसके लिए रॉ मटेरियल्स यूज़ होती हैं, जाहिर सी बात है। अब आज जितना प्रोडक्ट बना उसका एक बैच नंबर होगा, कल जो प्रोडक्ट बनेगा उसका बैच नंबर अलग होगा, क्योंकि बैच के अकॉर्डिंगली ना कॉस्ट भी चेंज होती है। आज जिस रॉ मटेरियल से हमने यूज़ किया है, प्रोडक्शन किया, उसका रॉ मटेरियल की कॉस्ट कुछ और हो सकती है। कल जो हमने प्रोडक्शन किया उस समय रॉ मटेरियल की कॉस्ट कुछ और होगी, क्योंकि रॉ मटेरियल की कॉस्ट वेरी करते रहते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल हम लोग एक छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं, जस्ट लाइक हम लोग प्याज की बात करते हैं, कोई भी प्रोडक्ट जिसमें प्याज पड़ता है या पोटैटो पड़ता है, अनियन एंड पोटैटो, तो अगर अनियन अगर पड़ रहा है या फिर पोटैटो पड़ रहा है तो उस केस में क्या होगा, अगर कल का बैच बन रहा है तो हो सकता है कल का अनियन का रेट कुछ और हो, तो हमारी कॉस्ट पे फर्क पड़ेगा। तो बैच वाइज हम कॉस्ट को ट्रेस कर सकते हैं, पकड़ सकते हैं कि ये बैच नंबर ये तो कब बना था। सवाल उठता है सर बैच नंबर ही नहीं समझ में आ रहा, पहले बैच नंबर तो समझा दो। बैच एग्जैक्टली बैच का मतलब होता है लॉट। क्या होता है? लॉट। और लॉट को भी इजीली समझना है तो जैसे तुम्हारे घर में, हम लोग के घर में जब जस्ट लाइक पकौड़ियाँ छनती हैं तो एक कढ़ाई में जब हम लोग पकौड़ी डालते हैं, है ना, फुल, that is called क्या, एक घान। हम लोग लोकल लैंग्वेज में क्या कहते हैं, घान। तो एक घान तैयार हुआ, तो इसको हम लोग कहते हैं लॉट। तो फैक्ट्रीज में भी एक बार मशीन में जब डालते हैं हम लोग सारा रॉ मटेरियल, और जब एक बार प्रोडक्ट निकलता है तो उसको हम लोग कहते हैं एक वन बैच। ठीक है, तो अब तुम्हारे घर में सपोज दो घान बना पकौड़ी, that means दो लॉट हुआ। उसी तरीके से यहाँ पे फैक्ट्रीज में होता है, आज दिन भर में जो प्रोडक्ट बना उसको एक बैच नंबर दे देते हैं। क्लियर? कल फिर प्रोडक्ट बनेगा तो कल दूसरा बैच नंबर। और आप अगर कभी प्रोडक्ट पे ध्यान से देखो तो उस पर बैच नंबर, दवाई ववाई पे खासकर बैच नंबर, Manufacturing expiry, कई में तो प्रोडक्ट में तो सीरियल नंबर भी मेंटेन होता है। जैसे लाइक इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स में देखो सीरियल नंबर भी मेंटेन होता है। कभी टीवी भी खरीदे होगे, टीवी या कुछ इस तरह की चीज़ें, कंप्यूटर, लैपटॉप, तो उसमें देखो सीरियल नंबर भी मेंटेन होता है, बैच नंबर, सीरियल नंबर, कब बना, है ना। क्लियर है कि नहीं क्लियर है सबको? बैच नंबर को समझिए कि बैच नंबर एग्जैक्टली होता क्या है। यहाँ देखो बगल में लिखा भी है बैच या फिर लॉट नंबर। अब यहाँ पे क्वांटिटी बताइए सर कितना खरीद रहे हैं। हम लोग खरीद रहे हैं दस पीस, रेट क्या है five hundred ninety, five hundred ninety. Batch number है तो मेंटेन करिए। कब मैन्युफैक्चरिंग डेट है, टू सिक्स नाइनटीन को, टू सिक्स नाइनटीन को बना है, सॉरी टू सिक्स है ना, टू सिक्स नाइनटीन को बना है और एक्सपायरी कब हो जा रहा है, टू ट्वेल्व ट्वेंटी को, सही है। अगला आइटम, अगला आइटम है टू ट्वेंटी है। हम्म किस गोडाउन से खरीद रहे हैं, किस गोडाउन में, तरतला में खरीद रहे हैं। न्यू नंबर, बैच नंबर हमें डालना होगा। बैच नंबर क्या है, ठीक है। क्वांटिटी कितनी खरीद रहे हैं हम लोग, fifteen piece eight seventy, eight seventy, ठीक है। यहाँ तक समझ में आ गया। अब Manufacturing एक्सपायरी जरा देख लीजिए, एक नौ एक नौ दो हज़ार बीस, नहीं एक नौ दो हज़ार उन्नीस है ना। एक्सपायरी कब हो रहा है, एक नौ दो हज़ार बीस को, सही है। लास्ट आइटम थ्री हंड्रेड, कोई ट्रैकिंग नंबर नहीं है, तरह तला में आ रहा है सामान। न्यू नंबर, यहाँ पे हम न्यू नंबर नोट करेंगे। क्वांटिटी, क्वांटिटी कितना है, ट्वेल्व पीस। रेट क्या है, two ninety nine. Manufacturing date second May nineteen, expiry date क्या है, first December twenty. That's it. तो ये हो गया हमारा परचेज की एंट्री, ये प्रॉपरली आप डालिएगा, ठीक है। कोई क्रेडिट डेज नहीं है। New reference being goods purchase, ये एंट्री आप लोग परचेज की एंट्री कर लेंगे। कहीं कोई दिक्कत इसमें आएगी नहीं। तो परचेज की एंट्री हम लोग ने कर ली, Manufacturing expiry date डाल दिया। अब सवाल उठता है sir, on second September company sold the following goods, इन सारे गुड्स को बेच रही है मेसर्स इमेज को। कब बेच रही है, सेकेंड सितंबर। एफ टू करके सेकेंड सितंबर, एफ एट सेल्स की एंट्री। अब यहाँ पे सेल किसको कर रहे हैं, मेसर्स इमेज टेक को सेल कर रहे हैं। अंडर क्या होगा, सन्ड्री डेटर। हम लोग, अरे सॉरी, कस्टमर है हमारा, कंट्रोल है, not applicable, ठीक है। मेसर्स इमेज टेक, हम लोग सेल किसको कर रहे हैं, मेसर्स इमेज टेक को। सेल्स आ गया। अब क्या क्या बेच रहे हैं सर, जरा देखते हैं हम लोग। एल थ्री एट्टी बेच रहे हैं six piece, L three eighty बेच रहे हैं, कितना पीस, तरह में सिक्स पीस। रेट क्या है, सेवन एट्टी, सही है, कहीं कोई दिक्कत नहीं। फिर अगला टू ट्वेंटी बेच रहे हैं, तरह में है, कितना पीस, एट पीस, कितने में बेच रहे हैं, वन जीरो फाइव जीरो, सही है। Next five piece three hundred बेच रहे हैं, फाइव पीस, रेट क्या है फोर ट्वेंटी फाइव। कहीं कोई दिक्कत? तो हमने जो सेल की एंट्री कर दी, न्यू रेफरेंस सेल नंबर, यहाँ पे इनवॉइस नंबर डा, डालना पड़ेगा, तो इनवॉइस नंबर यहाँ पे दे रखा है, सेल वन थ्री है, तो fifteen thousand two hundred five का सेल हो रहा है। कहीं कोई दिक्कत नहीं ना, एक बार देख लीजिए। सेवन एट ठीक है, वन जीरो फाइव जीरो ठीक है, फाइव फोर ट्वेंटी फाइव सही है। तो नरेशन क्या हो जाएगा, being good sold, control R से मैंने रिपीट नरेशन कर दिया। तो सेकेंड तारीख को हमने सेल कर दिया, कहीं कोई दिक्कत मेरे ख्याल से है नहीं, क्योंकि कोई भी प्रोडक्ट एक्सपायरी के करीबन नहीं था। लेकिन ध्यान से देखो, एक प्रोडक्ट जो है ये कब एक्सपायर हो रहा है, दो सित, एक सितंबर दो हज़ार बीस में मैंने डाला था, तो एक्सपायर तो होना चाहिए था, और हमने सेल कब किया है, दो सितंबर, है कि नहीं है? सवाल तो सर ऐसा क्यों हुआ, एक्सपायरी प्रोडक्ट कैसे बिक गई, ये ध्यान से देखिएगा।
इसका नंबर हटा
अब यहाँ पे क्या होता है ना, एफ ट्वेल्व दबाइए, यहाँ पे ऑप्शन होता है एक, use expired batch for stock item. Expired batch भी क्या हो, यूज में आ जाए, ये यस है। और अगर इसको हमने अगर नो कर दिया होता
नहीं।
तो हम एक्सपायरी प्रोडक्ट जाके भी नहीं बेच सकते थे। दो दिसंबर है ना, एक सितंबर ये आ रहा है ना। अब मैं क्या करता हूँ, इस एंट्री को एक बार इसको हटा देता हूँ, एंड ऑफ लिस्ट करता हूँ। अब फिर से देखिए लेने की कोशिश कर, पहले इसको मैं सेव कर लेता हूँ, सेव, ये सेव सेव हो गया। अब मैं फिर से पेज अप करता हूँ, टू टू जीरो तरह तला फिफ्टीन पीस। अब देखिए यहाँ बैच नंबर नहीं आ रहा है, क्यों नहीं आ रहा है? क्योंकि प्रोडक्ट एक्सपायर हो चुका है, बैच नंबर आएगा नहीं, आप बेच नहीं सकते। लेकिन यहीं पे अगर हम चाहते हैं नहीं नहीं सर एक्सपायरी प्रोडक्ट बिक सकता है, आपका बॉस कहता है नहीं नहीं एक्सपायरी है बेच डालो, हालांकि ये क्रिमिनल ऑफेंस है। क्या है ये? क्रिमिनल ऑफेंस, एक अपराध है, एक्सपायरी प्रोडक्ट नहीं बेच सकते। तो नॉर्मली कोई नहीं बेचता है, तो इसलिए जब आएगा तो यहाँ पे स्टॉक दिखेगा नहीं, जब स्टॉक दिखेगा नहीं तो आप बेच ही नहीं पाएंगे, सेलेक्ट ही नहीं हो पाएगा। और हाँ, लेकिन मान लीजिए ऐसा कोई प्रोडक्ट है जैसा कि हम लोग का तो खैर इंक है ना, इंक तो एक्सपायर भी हो जाए तो कोई टेंशन नहीं, चलेगा।
तो इसलिए हम लोग क्या करेंगे, बैक एक्सपायरी प्रोडक्ट अगर बेचना चाहते हो तो एफ ट्वेल्व करिए और यहाँ पे हम चाहते हैं एक्सपायरी प्रोडक्ट भी बेच दें, यस करिए, कंट्रोल ए। अब आ गया, कोई टेंशन नहीं। बात समझे। रेट कितना क्वांटिटी था भाई, two two zero, eight piece one thousand, eight piece one thousand fifty rupees. तो ये मेरे ख्याल से पॉइंट सबको समझ में आ गया होगा कि कैसे हम एक्सपायरी प्रोडक्ट भी बेच सकते हैं। बेचिएगा मत, आगे देखते हैं। फिलहाल तो हमने बेच दिया। ऑन फर्स्ट दिसंबर को कह रहा है मेसर्स इमेज ने दो पीस रिटर्न कर दिया टू ट्वेंटी, वही जो एक्सपायर्ड वाला सामान था, दो पीस कह रहा है बेच दो, काम नहीं कर रहा है। जाहिर है मुझे पता था एक्सपायर हुआ है, लेकिन दो ही पीस बेच रहा है, पूरा आठों पीस नहीं रिटर्न कर रहा है। तो इस बात को लेके हम लोग खुश हो गए। तो डेबिट नोट की एंट्री हम लोग करेंगे। तो डेबिट नोट की एंट्री के लिए जाहिर सी बात है क्या शॉर्टकट की होता है डेबिट नोट का, डेबिट नोट कह रहा हूँ सॉरी, क्रेडिट नोट है, सेल्स रिटर्न। ओके, अब यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, पार्टी नेम किस पार्टी से वापस आया है, मेसर्स इमेज टेक, ठीक है। किस डेट में वापसी आई है, एक दस को वापसी आई है, पहले डेट सही कर लिया जाए, ठीक है। कोई ट्रैकिंग नंबर नहीं, कोई ऑर्डर नंबर नहीं, ओरिजिनल इनवॉइस नंबर देना पड़ेगा। तो हमने जब इनको बेचा था सामान तो बिल नंबर ये था, किस डेट का बिल था ये, दो नौ का, सेकेंड नाइन सेकेंड सितंबर का बिल था। लेजर सेल्स अकाउंट या सेल्स रिटर्न अलग से बनाना चाहते हो तो बना सकते हैं, मैं नहीं बनाता। टू ट्वेंटी वापस हुआ है। गोडाउन, किस गोडाउन में, तरतला में आए वापस, हाँ तरतला में वापस आए। और यहाँ पे देखिए कितनी क्वांटिटी है, टू पीस वापस कर रहे हैं, अपने आप रेट आ गया one thousand fifty. Against difference इसी बिल से एडजस्ट हो जाएगा तीन हज़ार रुपये, सॉरी तीन हज़ार रुपये, सॉरी दो हज़ार एक सौ रुपये, इक्कीस सौ रुपये इसी में से क्या हो जाएगा, बिल से माइनस हो जाएगा। बीइंग सोल्ड गुड्स रिटर्न, बिका हुआ माल वापस आया, ठीक। तो ये हमने सेल्स रिटर्न की एंट्री कर ली। अब कह रहा है क्या, दो अक्टूबर में मेसर्स इमेज ने पूरा का पूरा फुल ड्यू दे दिया, क्लियर नहीं क्लियर होगा, तो इसने फुल ड्यूज पेमेंट कर दिया। किस बैंक से, येस बैंक से, चेक नंबर ये Asansol branch. Company allowed a cash discount one thousand, हम एक कैश डिस्काउंट भी दे रहे हैं एक हज़ार का, तो हम लोग पैसा ले लेते हैं एफ सिक्स में।
सर चलेगा।
F six में जरा देखिए रिसिप्ट करेंगे। अब रिसिप्ट जरा देखिए किससे कर रहे हैं, मेसर्स इमेज से। डेट देख लीजिए किस डेट को रिसिप्ट कर रहे हैं, दो अक्टूबर को। दो अक्टूबर गांधी जयंती सब लोग को पता है। अब देखिए यहाँ पे कितना मिल रहा है, one three one zero five. यहाँ पूरा उठाइएगा, ये नहीं कि इसी में से हज़ार रुपये माइनस कर लीजिएगा, पूरा बैलेंस उठाना है। नील बैलेंस हो गया, लेकिन डेबिट में हमारे बैंक में पैसा कितना आएगा, एक हज़ार कम आएगा, twelve thousand one zero five इतना आएगा पैसा। इंस्ट्रूमेंट नंबर जो देखिए क्या है, इंस्ट्रूमेंट नंबर यहाँ पे दे रखा है सेवन एट सेवन नाइन नहीं seven eight nine six five eight. Okay, specify bank name, Yes Bank, branch इस बार दिया है आसनसोल। इंफॉर्मेशन है तो मेंशन करिए, नहीं है तो कोई टेंशन नहीं। डिस्काउंट यहाँ बताइए मिल रहा है कि दे रहे हैं, डिस्काउंट मिल रहा है कि दे रहे हैं, जल्दी बताइए। अलाउड है इनडायरेक्ट एक्सपेंस। भाई हम लोग के लिए यही खासियत है कि हम लोग का बिक तो गया एक्सपायरी प्रोडक्ट, डिस्काउंट देने का भी चलेगा। तो डिस्काउंट हम लोग दे रहे हैं कितना, हज़ार रुपये, being payment receive and discount allowed. अगर मेंशन करना चाहते करिए, नहीं तो ऊपर तो लिखा ही है एंट्री में। Entry complete. अब आप सभी को पता है आप लोगों का फेवरेट चीज़ प्रॉफिट एंड लॉस कितना आया सर, सीधे सीधे बताइए। तो ग्रॉस प्रॉफिट तो आपका आया है forty thousand eight hundred ninety और नेट प्रॉफिट आपका आएगा thirty nine thousand eight hundred ninety rupees. ठीक है, दूसरा number balance sheet. Balance sheet में देखिए eight fourteen five eighty eight आ रहा है टोटल। आप लोग ये मैच करा लीजिएगा, अगर मैच कर गया तो बहुत अच्छी बात है। तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब बटन दबाना भूल जाइएगा। Thank you for watching this video.